नमस्कार दोस्तों, बहुत दोस्तों आता है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे सीरियस टॉपिक के ऊपर जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है आज के इस टाइम में। जी हाँ दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि सीरियस टॉपिक क्या है। दोस्तों सीरियस टॉपिक है 50 लाख रुपयों का या उससे भी ज़्यादा का। दोस्तों देखिए, आज के टाइम में जो है 50 लाख रुपए बहुत ही मायने रखते हैं। दोस्तों अगर हम आपसे पूछें कि आप पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार या पैंतीस हज़ार रुपये भी अगर आप हर महीने कमाते हैं तो क्या आप ज़िंदगी भर 50 लाख रुपए जोड़ पाएंगे? दोस्तों आप बोलेंगे नहीं जोड़ पाएंगे। दोस्तों आप कोशिश तो करेंगे जोड़ने की, लेकिन आप 50 लाख रुपए मुश्किल से ही जोड़ पाएंगे। दोस्तों अगर आपसे बोला जाए कि क्या आप हज़ार रुपये खर्च कर लेंगे या हज़ार रुपये या पंद्रह सौ रुपये चलो खर्च कर देते हैं, तो दोस्तों आप तैयार हो जाएंगे। हर महीने आप हज़ार पंद्रह सौ रुपये फिजूल का खर्च कर देते हैं। दोस्तों मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास की बहुत ही आदत होती है फिजूल खर्चा करने की। हम हज़ार पंद्रह सौ रुपये खर्च करने में तो सोचते नहीं हैं, लेकिन दोस्तों यही 50 लाख रुपए हम मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास वालों के लिए बहुत बड़ा अमाउंट होता है, बहुत बड़ी राशि होती है और ये हम सपनों में ही सोचा करते हैं। दोस्तों ये 50 लाख रुपए सोचिए हमारी ज़िंदगी बदल सकते हैं। दोस्तों आप हर महीने हज़ार पंद्रह सौ रुपये तो फिजूल का खर्च कर ही देते हैं, लेकिन दोस्तों आज हम हैं तो हम अपने परिवार वालों के लिए हज़ार पंद्रह सौ नहीं, कई कितने भी पैसे खर्च कर देते हैं, चाहे वो लाखों रुपए ही क्यों ना हो। आगे चल के भी हम लाखों रुपए अपने परिवार वालों के लिए खर्च कर देते हैं, चाहे वो आपको कर्जा लेकर ही क्यों ना खर्च करना पड़े। लेकिन दोस्तों क्या आपने कभी ये सोचा है कि आज हम हैं तो हम लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, चाहे वो कर्जा लेके ही क्यों ना हो, लेकिन मान लीजिए कल अगर हमें कुछ हो गया तो क्या होगा। दोस्तों आज का टाइम अनिश्चितताओं का है, आज हम बैठे हैं, कल हमारा कुछ पता नहीं है कल क्या हो जाए। तो दोस्तों हमें यही सोचना है, इसी टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। दोस्तों हमें कल की सोचना है। दोस्तों आज का टाइम जो है वो कोई नहीं जानता, आज हम बैठे हैं, कल का हमें नहीं पता कि कल हमारे साथ क्या होने वाला है। तो दोस्तों देखिए हज़ार पंद्रह सौ रुपये तो हम फिजूल खर्च करते ही हैं, तो हमें इन्हीं हज़ार पंद्रह सौ रुपये का जो है वह यूज़ करना है और वो आने वाले टाइम में आपके परिवार वालों के लिए फ़ायदेमंद होगा। दोस्तों ये फ़ायदेमंद कैसे होगा इस बारे में हम आपको इस वीडियो में समझाना चाहते हैं। तो दोस्तों ये है एक Term इंश्योरेंस के ऊपर वीडियो, लेकिन यहाँ पर हम कोई प्रमोशन नहीं कर रहे, ना ही किसी को प्रमोट कर रहे हैं, सिर्फ हम आपको एक जानकारी देना चाहते हैं, क्योंकि आज के टाइम में Term इंश्योरेंस सभी लोगों को करना चाहिए। Health ऑर्गेनाइजेशंस भी इस बात की अब सलाह देने लगे हैं कि सभी लोगों को Term इंश्योरेंस ज़रूर लेकर रखना चाहिए। दोस्तों अगर आप गूगल पर जाकर यहाँ सर्च करेंगे Term इंश्योरेंस तो बहुत सारे Term इंश्योरेंस के बारे में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, आपको बहुत सारी कंपनीज भी मिल जाएगी। जैसे कि आप एडवर्टाइजमेंट भी देखते हैं कि कंपेयर करो वेबसाइट से, ये करो वो करो, बाजार वगैरह की बहुत सारी इस तरह की एडवर्टाइजमेंट आप देखते हैं टीवी पे, तो आप यहाँ गूगल पे लिखेंगे तो आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिल जाएगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि किस तरह से Term इंश्योरेंस काम करता है। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम ज़िंदगी भर 50 लाख रुपए तो जोड़ नहीं सकते, लेकिन सिर्फ 800 से 850 रुपये खर्चा करके, यानी कि 800 से साढ़े आठ सौ रुपये अगर आप हर महीने खर्चा करते हैं, हर महीने यहाँ पर देते हैं प्रीमियम, तो आप कम से कम 50 लाख रुपए तो Term इंश्योरेंस करवा ही सकते हैं, 50 लाख रुपए या उससे ज़्यादा का भी। अब बात करते हैं Term इंश्योरेंस होता क्या है या Term प्लान होता क्या है। दोस्तों Term प्लान ये होता है कि मान लीजिए आपको आगे चल के कुछ हानि हो जाती है, मान लीजिए अभी आप हैं लेकिन एक साल बाद, दो साल बाद या कुछ हो जाता है, कुछ मिस हैपनिंग हो जाती है, तो उस केस में जो Term इंश्योरेंस का जो जो राशि होती है, जैसे कि 50 लाख या 60 लाख या जो भी जो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, तो वो राशि आपके परिवार को दे दी जाती है। दोस्तों ध्यान दीजिए, जीते जी हम 50 लाख रुपए इकट्ठे नहीं कर पा रहे, तो अगर हमें कुछ हो जाता है तो वो राशि 50 लाख रुपए, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है, वो हमारे परिवार को दे दी जाती है हमारे जाने के बाद, ताकि उनका ज़िंदगी जो है वो आसानी से आगे बीतती रहे और उन्हें किसी से पैसे ना मांगना पड़े। दोस्तों Term इंश्योरेंस में आठ सौ रुपये, साढ़े आठ सौ रुपये, नौ सौ रुपये इस तरह के ही प्लान होते हैं ज़्यादातर। अगर आप यहाँ पर कंपेयर करेंगे, जाकर सर्च करेंगे, अगर आप आठ सौ रुपये, नौ सौ, जो भी आप इनकम जो आपकी है, जैसे कि बीस हज़ार, अट्ठारह हज़ार, पच्चीस हज़ार, तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पर बता दिए जाएंगे प्लान। तो यहाँ पर कम से कम जो है 50 लाख तक का प्लान होता है कम से कम, और 50 लाख से ज़्यादा आप कितने का भी यहाँ पर Term इंश्योरेंस ले सकते हैं, यानी कि अगर कुछ हानि होती है तो उतने ही पैसे आपके परिवार को दिए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको सिर्फ एडवाइस या गाइड करना चाहता हूँ कि आपको ज़रूर Term इंश्योरेंस लेना चाहिए, चाहे वो आप किसी भी कंपनी से लीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में इसकी बहुत ही ज़रूरत है, क्योंकि हमें कुछ नहीं पता कि आगे क्या होना है। ये समय बहुत बेकार है, आप सभी जानते हैं कि ये समय बहुत ख़राब चल रहा है और कब क्या हो जाए किसी को कुछ पता नहीं है। तो आप जो फिजूल का जो खर्च करते हैं, हर महीने हज़ार पंद्रह सौ रुपये जो खर्च करते हैं, तो उस हज़ार पंद्रह में से सिर्फ आठ सौ साढ़े आठ सौ रुपये आप महीने का खर्च कीजिए, महीने का यहाँ पे प्रीमियम दीजिए, और अगर आप मान लीजिए कुछ हो जाता है तो आपके परिवार को एक निश्चित राशि मदद के तौर पे नॉमिनी को दे दी जाती है। तो यहाँ पर मैं आपसे यही कहूँगा कि प्लीज़ आप इस और ज़रूर ध्यान दीजिए। आप एकांत में ज़रूर एक बार सोचिएगा कि कल को अगर आपको कुछ हो जाता है तो पीछे क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, ये ज़रूर सोचिएगा, क्योंकि इसी के बाद आप सोचेंगे कि हाँ हमें Term इंश्योरेंस ज़रूर लेना चाहिए। तो दोस्तों आप किसी भी कंपनी से Term इंश्योरेंस लीजिए। Term इंश्योरेंस की जानकारी आप गूगल पे जाकर पूरी यहाँ पर डिटेल देख सकते हैं, उसके बारे में समझ भी सकते हैं। तो प्लीज़ आप इसे ज़रूर करवाइए। इसीलिए मैंने ये वीडियो बनाई, क्योंकि ये सभी लोगों को करवाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़रूरी है आजकल के टाइम में। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए, ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।